हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त M M Alam Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम एक बार फिर से मिले हैं। मिलने की वजह जो है वो ये है कि जो CGPSC का जो मेंस हुआ है अभी, उसका जो एसे का जो पेपर हुआ है उसमें राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक पर उन्होंने ऐसे आपसे पूछा है। एक एसे पे हम लोगों ने डिस्कशन किया है और उसमें मेरा पूरा फोकस जो था वो ये था कि हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, क्योंकि अब ये देखिए कि ऐसे जो है लिखने वाले बहुत सारे लोग होंगे, बहुत सारे लोग क्या सभी ऐसे जो भी मेंस दे रहे होंगे सभी ऐसे लिखे होंगे, लेकिन जो चीज़ कॉमन तरीके से है वो ये है कि सभी लोग लिखे होंगे और सभी जो भी मार्केट में जो चीज़ें हैं वो उन पे ज़्यादा फोकस करके उन्हीं सारी चीज़ों को ही क्या है मेंशन करते हुए अपने ऐसे को लिखे होंगे। और कोशिश ये किए होंगे ज़्यादातर भी, मतलब एक डर वहाँ पे ये भी था कि लोग जो है यूक्रेन और रूस के जो युद्ध था उस पर जो है उन लोगों के पास बहुत सारी जानकारी हुई और जो ऐसे पूछा गया उस ऐसे का टॉपिक को किनारे करके बहुत सारे लोग जो हैं ऐसी गलतियाँ किए होंगे, ना करें अच्छी बात है, किए होंगे, मैं ऐसा सोचता हूँ, ऐसा मानता हूँ कि बहुत सारे लोग ऐसी गलतियाँ किए होंगे कि उन्होंने क्या है पूरा जो है युद्ध के बारे में सारी चीज़ लिख दी होगी उसमें, है ना, जो भी घटनाएं हुई, इतने लोग मारे गए, ये हमला हुआ, वो हमला हुआ, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं थी। वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इस बात की ज़रूरत थी कि आप जो है वो ऐसे जो पूछा गया है आपसे उसको आप उसके टॉपिक को समझें, उसके की पॉइंट्स को पकड़ें और एकदम बिल्कुल जो है एकदम टू द पॉइंट बहुत अच्छे तरीके से उस चीज़ को आप समझाने की कोशिश करें। एक्चुअल में उस ऐसे में यूएनओ की भूमिका ये पूछा गया था, जो विवाद था रूस और यूक्रेन के बीच में उस संदर्भ में। उसी तरीके से आज भी फिर हम अप्रोच पे ही ज़्यादा फोकस करेंगे और आज का जो टॉपिक है वो है आपका लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भूमिका। तो यहाँ पे जो की पॉइंट्स है उसको अगर हम पकड़ें तो लोकतंत्र, इसका चौथा स्तंभ और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, मतलब सारा फोकस हमको इसी संदर्भ में ही रखना है, इसी पे ही पूरा फोकस रखना है अपने आप को और बिल्कुल टॉपिक को पकड़ करके शुरू से लेकर लास्ट तक अपनी एनालिसिस को बेहतर तरीके से देना है। इसको समझने की कोशिश करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की देखिए क्या है ना कि बहुत सारी भूमिकाएं होंगी, लेकिन वो सारी चीज़ें पूछा नहीं है। एक्चुअल में पूछा क्या है, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भूमिका पूछा हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम लोकतंत्र के संदर्भ में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भूमिका को पहले हम समझने की कोशिश करते हैं, उसके बाद जो स्ट्रक्चर में होगा वो क्या होगा, उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं। चलिए पहले कोशिश करते हैं हम समझने की कि लोकतंत्र है ना, लोकतंत्र लोकतंत्र का मतलब आप सभी जानते होंगे, एक फेमस जो है वो एक डेफिनेशन भी कह सकते हैं अब्राहम लिंकन का, जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन, है ना। वही समझिए आप, एक्चुअल में क्या है, लोकतंत्र का मतलब होता है जनता का शासन। जनता का शासन का मतलब ये हुआ कि डायरेक्ट लोकतंत्र की तो बात हम कर ही नहीं सकते, है ना, क्योंकि हमारा देश जो है काफ़ी बड़ा है और पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है और साथ ही साथ इतनी डाइवर्सिटीज़ है, हर मामले में देख लीजिए, धर्म के मामले में, जाति के मामले में, कल्चर के मामले में देख लीजिए, रीजन के मामले में देख लीजिए, और भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिसके आधार पर हम कह सकते हैं बहुत सारी डाइवर्सिटी अपने देश में है। तो इस आधार पे लोगों के अलग-अलग विचार होंगे, अलग-अलग वैल्यू सिस्टम होगा, है ना। तो किसी भी एक चीज़ पे एक मत होना बड़ा मुश्किल काम है भारत जैसे देश में। इसीलिए हम प्रत्यक्ष लोकतंत्र, डायरेक्ट डेमोक्रेसी की बात नहीं कर सकते। हमारे यहाँ लोकतंत्र का मतलब ही क्या होगा, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। इसका मतलब ये है कि जो जनता है वो अपने प्रतिनिधि को चुनती है, है ना। जनता अपने प्रतिनिधि को चुनेगी और प्रतिनिधि जो है आपका वो क्या करेगा, शासन कार्य करेगा, है ना। इसका मतलब ये है कि जनता के जो प्रतिनिधि है, सत्ता का संचालन इनके द्वारा किया जाता है, यानी पावर का जो एक्सरसाइज किया जाता है ये प्रतिनिधियों के द्वारा किया जाता है। इसका मतलब सत्ता इनके पास होती है, है ना। हम बात क्या कर रहे हैं, लोकतंत्र की। लोकतंत्र जहाँ भी होगा वहाँ लोकतंत्र में जो सरकार होगी, सरकार का जो स्वरूप होगा वो क्या होगा, सीमित और मर्यादित किस्म का होगा, मतलब अंकुश होगा उस पर, जनता के प्रति जवाबदेही होगी, पारदर्शिता मेंटेन करते होंगे वो लोग, और अपने हर कार्य के लिए क्या है, जनता के द्वारा जो पूछे गए सवाल हैं उनका जवाब देती होगी, ऐसी सरकार होगी वहाँ पे। इसका मतलब ये है, एक शब्द अगर हम इस्तेमाल करें इसके लिए संविधानवाद, तो मुझे लगता है कि ज़्यादा सटीक होगा। संविधानवाद का मतलब क्या होता है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। यहाँ लिखते हैं कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, इसका मतलब होता है संविधानवाद, है ना। संविधानवाद का मतलब क्या होता है भाई, संविधानवाद का मतलब ये होता है कि एक तरीके से ये क्या है, निरंकुशता के विरुद्ध एक विचार है। जब हम ये कहते हैं कि निरंकुशता के विरुद्ध एक विचार है तो सीधा से इसका मतलब क्या होता है, वहाँ पे हम लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, है ना। और इसी लोकतंत्र के संदर्भ में ही हमको क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भूमिका देखना है। इसका मतलब जो मोटा-मोटा जो हमको ये समझ में आ जाना चाहिए कि हाँ, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किस तरीके से लोकतंत्र को मजबूत बनाता है, या फिर दूसरे शब्दों में हम ये कहें कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किस तरीके से सरकार को जवाबदेह बनाता है, या फिर और दूसरे लहजे में हम कहें कि किस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अपनी भूमिका निभाता है कि सरकार जो है वो क्या है, वो एक सीमित और मर्यादित सरकार के रूप में काम करती है, है ना। तो इसी संदर्भ में ही हम क्या करते हैं, कोशिश करते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को समझने की, इसकी भूमिका को समझने की। इसके बाद फिर हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
मीडिया मतलब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, इस तरीके से समझिए कि मीडिया का मतलब ये हुआ कि मीडिया जो अपना प्रभावशाली अपनी भूमिका निभाती थी उसमें क्या हुआ, अब इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों का ज़्यादा प्रयोग होने लगा, तब ये हो गया कि वो चीज़ें जो हैं ज़्यादा इंटेंसिफाई हो गई, बहुत तेज़ गति से सारी चीज़ें होने लगी, लोगों की पहुंच जो है वो बहुत आसान हो गई है ना। अब देखते हैं हर हाथ में मोबाइल है, अब मोबाइल पे सारी चीज़ें अब आ गई हैं, आपके सारा जो है आपका देखते होंगे कि मीडिया आ गया है पूरा। और इसके अलावा आप देखते हो मतलब सारी चीज़ें न्यूज़ आप सुन ही रहे हैं, उस पर अपने जो है विचारों को शेयर कर ही रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, आलोचना कर ही पाते हैं आप, है ना। आपकी सरकार जो है वो ट्विटर हैंडल है उनका अपना, तो इसका मतलब ये है कि ट्विटर पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिलती रहती है और आप भी अपने जो है फीडबैक दे सकते हैं, अपने सवाल पूछ सकते हैं, आलोचना कर सकते हैं, है ना। ये सारी चीज़ें जो हैं आज ये कहा जाता है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का ज़माना है और इस समाज को या ये जो समय चल रहा है इसमें क्या है, समाज को एक तरह से क्या कहा जाता है, सूचना समाज। तो सूचना समाज बनाने में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का बहुत ही अहम रोल है। सूचना समाज बनाने का मतलब क्या हुआ भाई, आपके पास ये कहा जा सकता है कि जितनी ज़्यादा सूचनाएं हैं आप उतना ही क्या है सशक्त हैं। यानी आज जो है आपके सशक्तिकरण के लिए एक बहुत ही अनिवार्य और आवश्यक चीज़ है वो क्या है, सूचना है। और उस सशक्तिकरण में इम्पोर्टेंट रोल अदा कर रही है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, है ना। अब इसी सशक्त जनता की बात करें, अगर सूचना समाज की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब सूचना समाज में जो जनता होगी वो क्या होगी, बहुत ही सशक्त होगी। सशक्त होगी इसका मतलब वो सशक्त किस प्रकार से होगी, वो क्या होगी, तार्किक होगी। उसके बाद सारे इन्फॉर्मेशन रहेगा तो इसका मतलब ये है कि जो भी चीज़ है उसका बेहतर तरीके से मूल्यांकन कर सकते हैं, इसके अलावा सही डिसीजन ले सकते हैं। अब इसी बात को हम लेकर के आते हैं लोकतंत्र के संदर्भ में, है ना। तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्या कर रही है भाई, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्या कर रही है, ये चीज़ समझने की कोशिश करते हैं, है ना। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्या कर रही है इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। आसान भाषा में अगर कहें तो ये क्या कर रही है, जन जागरूकता बढ़ा रही है, लोगों के पास अगर इन्फॉर्मेशन पहुंचा रही है और पूरा पक्ष विपक्ष सारी चीज़ें उनके सामने रख रही है तो उनकी तार्किकता यानी जनता की तार्किकता बढ़ रही है। इसका मतलब निष्पक्ष तरीके से किसी भी मुद्दे को सोचने के उसके अंदर सलाहियत जो है वो बढ़ रही है, उसकी क्षमता बढ़ रही है। ये काम जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कर रहा है, है ना। और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है वो क्या किया है कि आ, लोगों का जो पार्टिसिपेशन है, या फिर जो कह सकते हैं हिंदी में कहते हैं उसको जन भागीदारी, है ना। जन भागीदारी कहाँ, जन भागीदारी जन भागीदारी की जब बात की जा रही है तो इसका मतलब हम सरकार के बारे में बात कर रहे हैं। सरकार में, शासन प्रणाली में, शासन कार्य में जनता की जन भागीदारी की बात अगर की जा रही है तो उसको जो है ये मीडिया जो है उसने क्या किया है, बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है, है ना। बढ़ा दिया है इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हम कहते हैं शासन कार्य में जन भागीदारी, इस कॉन्सेप्ट को समझिए अच्छे तरीके से, जन भागीदारी, है ना, जन भागीदारी कह रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो पब्लिक है वो किस प्रकार से जन भागीदारी करती है शासन कार्य में। अब अगर ये कहते हैं कि अगर ये सवाल पूछती है तो इसका मतलब सरकार से सवाल पूछने का मतलब है कि क्या है, जनता अपनी जनभागीदारी जो है वहाँ पे बढ़ा रही है, है ना। इसके अलावा जो है फीडबैक अगर देती है, है ना, फीडबैक देती है, ये भी क्या है, एक प्रकार से जनभागीदारी है, है ना। आलोचना करती है, आलोचना करती है, ये भी एक प्रकार से जनभागीदारी है। कोई सुझाव अगर देती है तो इसका मतलब ये भी क्या है, एक प्रकार से जनभागीदारी है। इसका मतलब ये है कि ये जो चीज़ें हो रही हैं इसके पीछे जो अगर कहा जाए कि बहुत बेहतर तरीके से अगर हो पा रही हैं तो इसके पीछे जो इम्पोर्टेंट रोल है वो किसका है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की वजह से क्या हो रहा है, जनता की जनभागीदारी बढ़ रही है। और ये जब जब भी इस तरीके जनभागीदारी बढ़ती है ना तो सरकार में क्या हो जाता है, सरकार में पारदर्शिता बढ़ती है, पारदर्शिता बढ़ती है, जवाबदेहता या उत्तरदायित्व तो बढ़ता है, ठीक है, उत्तरदायित्व तो बढ़ता है। इसका मतलब ये है कि इस प्रकार से पारदर्शिता और उत्तरदायित्व जैसी चीज़ जो है बढ़ती है तो सरकार जो है क्या करती है, वो गुड गवर्नेंस करती है, जिसको इस हम हिंदी में कहेंगे सुशासन करती है। गुड गवर्नेंस समझते हैं, सुशासन, है ना। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भूमिका को, तो इसमें आप ये देख पा रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किस तरीके से जनता को जागरूक कर रही है, साथ ही साथ लोगों की जनभागीदारी बढ़ा रही है, लोग सवाल पूछते हैं, फीडबैक देते हैं, जो सरकार के द्वारा जो नीतियाँ अपनाई गई हैं उनके बारे में फीडबैक देते हैं, आलोचना करते हैं सरकार की, सुझाव देते हैं। यानी सिर्फ नकारात्मकता ही नहीं बल्कि सकारात्मक रूप से भी क्या है, जनता जो है अपनी भागीदारी जो शासन प्रणाली में निभा रही है, है ना। इसकी वजह से क्या हो रहा है, पारदर्शिता आ रही है, सरकार उत्तरदायी बन रही है। और इस प्रकार की सरकार जो अगर स्थापित होती है तो इसका मतलब वहाँ पे क्या होता है, सुशासन स्थापित होता है। और मैं मुझे जहाँ तक लगता है कि लोकतंत्र की अगर हम बात कर रहे हैं तो लोकतंत्र में अगर सरकार क्या है, अगर सरकार जो है पारदर्शी है, उत्तरदायी है, अर्थात सुशासन वहाँ स्थापित हो रहा है, गुड गवर्नेंस स्थापित हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है कि लोकतंत्र का विकास हो रहा है, है ना। लोकतंत्र का विकास हो रहा है और उस लोकतंत्र के खुले वातावरण में लोगों का विकास सुनिश्चित हो रहा है। और इस तरीके से ओवरऑल एक बेहतरीन विकास जिसको कहते हैं, जिसमें क्या है, हेट्रोजेनिटी कम है, होमोजेनिटी ज़्यादा है, यानी समरसता उस विकास में ज़्यादा आपको समझ में आएगी, है ना। ये सारी चीज़ें हैं। तो इस तरीके से आप क्या देखते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो रोल है लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में क्या दिखाई पड़ रहा है, बहुत ही महत्वपूर्ण दिखाई पड़ रहा है। अब इसके और भी चीज़ें हम देखने की कोशिश करते हैं।
जैसे आप इस तरीके से समझिए कि जो सरकार जो है हर चीज़ पे पॉलिसी नहीं बनाती है, हमेशा याद रखने वाली बात है, मैं आपके कॉन्सेप्ट की बात कर रहा हूँ, है ना। इसी इस तरीके के एनालिसिस पे ज़्यादा जोर दीजिएगा क्योंकि इसमें आपकी मौलिकता होगी और आप अपनी चीज़ें समझाएंगे तो जो भी आपकी कॉपी चेक कर रहा होगा तो उसको ये बात समझ में आएगी कि ये जो जिसने भी लिखा है उसने समझ के लिखा है, रट करके नहीं लिखा है, है ना। तो आप इस बात को समझिएगा कि आपको ज़्यादा नंबर लाना है तो कोशिश यही करिए कि मौलिकता के साथ चीज़ों को लिखें, जो पूछा है वही पूछ वही लिखें और साथ ही साथ जो आपका अप्रोच हो पूरी तरीके से प्रशासनिक अधिकारियों वाला अप्रोच हो, है ना, या फिर कम से कम एक आ, अच्छे नागरिक का कम से कम अप्रोच तो होना ही चाहिए आपका, ठीक है। चलिए हम देखते हैं इस चीज़ को कि सरकार जो है वो क्या करती है, पॉलिसी बनाती है और ये पॉलिसी जो होती है ये किसी न किसी प्रॉब्लम को एड्रेस करती है, है ना। किसी न किसी प्रॉब्लम को, जनता की जो समस्याएं होती हैं उस समस्या को क्या करती है ये पॉलिसी जो एड्रेस करती है, यानी उसको सॉल्व करने के लिए पॉलिसी लाई जाती है, या फिर कुछ नया परिवर्तन करना होता है, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो पॉलिसी के माध्यम से सरकार करती है और ये पॉलिसी जो आती है ये क्या है, एक प्रकार से आप इसको मान सकते हैं कि ये आउटपुट है ना, ये क्या है आपका आउटपुट है, और ये जो प्रॉब्लम है इसको हम मान सकते हैं इनपुट, है ना। इसका मतलब ये है कि इनपुट से आउटपुट तक पहुंचने में एक पूरी इसकी क्या है, पूरा प्रोसेस होता होगा, है ना। ठीक, इनपुट से आउटपुट तक पहुंचने में आपको एक तरीके से पूरा एक प्रोसेस यहाँ पे दिखाई पड़ेगा। उसी प्रोसेस की बात हम करने जा रहे हैं और काफ़ी व्यवहारिक स्तर पर बात करने जा रहे हैं। मुझे लगता है कि आपको समझ में आएगा और पूरी कोशिश कीजिएगा इसको समझने की और समझ करके लिखिएगा, नो डाउट आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। और नंबर तो अपनी जगह पे है, लेकिन आप एक बेहतरीन तार्किक और साइंटिफिक अप्रोच वाले इंसान बनेंगे, जो कि ज़रूरत है, हमेशा की ज़रूरत है, आज ही की नहीं हमेशा की ज़रूरत है ये, है ना। चलिए समझने की कोशिश करते हैं। समझिए इस चीज़ को कि अगर मान लीजिए क्या है, समाज में इतनी प्रकार की समस्याएं हैं, इतनी सारी समस्याएं हैं, ठीक है। ये समस्या जो है यहाँ मान लीजिए क्या है आपकी राजनीतिक प्राथमिकता है ना, और उसी राजनीतिक प्राथमिकता पे ही क्या बनती है, सरकार के द्वारा पॉलिसी बनती है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम इसको इस तरीके से मिला दें तो ये समझ में आता है कि इतनी समस्याओं में पब्लिक पॉलिसी जो बनती है वो बहुत थोड़ी सी चीज़ों पे क्या बनती है, पॉलिसी बनती है। इसका मतलब क्या हुआ, इतनी समस्याएं होने के बाद यहाँ तक जो पहुँच रहा है आपका, जिस पे क्या है सरकार पॉलिसी बनाती है, यानी राजनीतिक प्राथमिकता को वो समस्याएं प्राप्त कर लेती हैं, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि यहाँ से यहाँ तक की जो पहुँचने की प्रक्रिया है, सॉरी, यहाँ से यहाँ तक की जो पहुँचने की प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया में ही क्या है आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या मीडिया की भूमिका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, ठीक है ना। कैसे भाई, मान लीजिए क्या है कि यहाँ से यहाँ तक पहुँचना है अगर, तो इसका मतलब कई सारे स्टेप होंगे, है ना। तो यहाँ समस्या है, कई सारी समस्या है, मान लीजिए यहाँ पे सौ समस्या है और आपकी पॉलिसी जो है किस पे बन रही है, मात्र पाँच पे बन रही है। इसका मतलब 95 जो समस्याएं हैं आपकी वो क्या होती हैं, रास्ते में ही दम तोड़ देती हैं, ठीक है ना।
तो यहाँ से यहाँ तक जो पाँच पहुँच रहा है ना, तो इसमें क्या है, आप हमेशा देखिएगा कि मीडिया की भूमिका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। और मीडिया जो है क्या करता है, लोगों में जन जागरूकता फैलाता है, लोगों को आंदोलित करता है और एक आंदोलन खड़ा करने की कोशिश करता है, एक जनमत का निर्माण करके एक आंदोलन खड़ा करने की कोशिश करता है। और ये जो आंदोलन होता है, यही आंदोलन जो है ना, इसको क्या करता है, यही आंदोलन क्या करता है, इसको यहाँ से इस तरीके से ऊपर पहुंचाता है। और यहाँ प्राप्त क्या हो जाता है, ये समस्या जो है राजनीतिक प्राथमिकता को प्राप्त होती है, जिस पे क्या है गवर्नमेंट पॉलिसी बनाती है, ठीक। तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचाने में जो आपका मीडिया है वो क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, है ना। आप देखते होंगे आपके समाज में बहुत सारी समस्याएं होंगी, कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिस पे क्या होता है कि आ, मीडिया जो है बहुत ही एग्रेसिव रहता है और बहुत ही एकदम मूवमेंट के तौर पे, एक आंदोलन के तौर पे क्या है उस मामले को उठाता रहता है और जनता के मन में क्या है एक तरीके से उसके प्रति जो है एक समर्पण भाव पैदा करता है, एक जनमत तैयार करता है और जनता में हमेशा एक प्रकार से कहना चाहिए कि एक एनर्जाइज करता रहता है जनता को। और वही जो चीज़ है, वही जो प्रयास है मीडिया का, वही जो है मीडिया के प्रयास से ये जो समस्याएं होती हैं वो राजनीतिक प्राथमिकता तक पहुंच पाती हैं और वो क्या होती हैं, उस पर पॉलिसी बनती है। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? इसका मतलब इस तरीके से भी अगर देखेंगे आप तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भूमिका क्या हो रही है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो रही है। यहाँ पे जो भी पॉलिसी बन रही है उस सारी पॉलिसी की अगर बात करें तो जनता हित में ही होता है, जनता की मांग होती है, जनता की समस्याएं होती है, उसी को ही क्या करती है सरकार जो है वो एक तरीके से उसको सॉल्व करती है, ठीक है ना। ये भी क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका हो गई। और आगे चलें अगर हम तो <clears throat> लोकतंत्र के बारे में और भी चीज़ें इसमें अगर हम देखें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भूमिका को, तो हम देखेंगे क्या कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भूमिका में जो बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ होती है वो क्या चीज़ होती है। जैसे पहले ये समझें हम कि अगर ये कहता है कि लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में, है ना, इसका मतलब तीन स्तंभ कौन से हैं भाई, तो तीन स्तंभ जो होंगे आपके वो क्या होंगे, पहला लेजिस्लेचर जिसको आप क्या कहते हैं विधायिका, है ना, विधायिका। दूसरा जो है वो क्या है एग्जीक्यूटिव, यानी इसको क्या कह सकते हैं कार्यपालिका, ठीक है। और तीसरा जो है वो है आपका जुडिशरी यानी न्यायपालिका, न्यायपालिका। मतलब ये तीन जो है आपके पास क्या है स्तंभ है, और चौथे स्तंभ के रूप में क्या आ जाता है आपका मीडिया आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ मीडिया का जो रोल है, अभी इसको हम क्या है सरकार के अंग भी कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम कह रहे हैं कि सरकार के अंग विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका अगर हैं और चौथे स्तंभ के रूप में अगर मीडिया को ले रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मीडिया है एक लोकतंत्र के प्रहरी के रूप में अपनी भूमिका अदा करता है, वॉच डॉग के रूप में अपनी भूमिका अदा करता है। और मीडिया जो है, मान लीजिए क्या है, विधायिका ने कोई कानून ऐसा बनाया जो आपके फंडामेंटल राइट्स का क्या कर रहा है, वो वायलेशन कर रहा है, मतलब आपके मूल अधिकारों का उल्लंघन कर रहा है, या फिर कार्यपालिका ने कुछ ऐसा काम किया है जिसकी वजह से, उनके एक्शन की वजह से क्या हो रहा है, आपका किसी न किसी तरीके से अहित हुआ है, जनता का अहित हुआ है, देश हित में अच्छी चीज़ नहीं है, या आपके जो मूल अधिकार हैं उसका क्या हुआ है, एक तरीके से वायलेशन हुआ है, या फिर न्यायपालिका के द्वारा भी कहीं कोई ऐसा ऐसा कोई गलत डिसीजन लिया गया है, या कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे भूल दिखाई पड़ती है, भूल चूक दिखाई पड़ता है, तो वहाँ पे क्या है, मीडिया जो है इस चीज़ को देखता रहता है और क्या करता है, उस पर एक पूरा जो है आप देखते होंगे क्या विभिन्न प्रकार के आर्टिकल आते हैं, विभिन्न प्रकार के लेख आते रहते हैं, साथ ही साथ बहुत सारी खबर न्यूज़ आती रहती है, वो सारी चीज़ें जो है मीडिया के द्वारा जो है उठाया जाता है। तो इससे होता क्या है, इससे होता ये है कि इस तरीके से जो मीडिया है इसको क्या करती है, इस पर एक प्रकार से अंकुश रखती है और लोगों को एक प्रकार से क्या है, एक दृष्टि प्रदान करती है कि आप जो है अपनी सरकार को क्या करें, हमेशा एक मूल्यांकन के मोड पर रखें, इवेल्युएशन के मोड पर रखें, ताकि जो है सरकार जो है हमेशा क्या है आपके प्रति जमा जिम्मेदार जवाबदेह बनी रहे, है ना। तो यहाँ भी आप देखते हैं क्या कि मीडिया का रोल बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है। आप देखते होंगे क्या ट्विटर हैंडल सरकार का है, है ना, अपने बातें आप तक पहुँचाती हैं, आप अपनी बातें वहाँ तक पहुँचाते हैं, बड़ा आसान सा हो गया है, है ना। तो अगर हम मीडिया की बात कर रहे हैं तो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो रोल होता है वो ये होता है कि जनता और सरकार के बीच में, जनता और सरकार के बीच में एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में क्या करती है, मीडिया काम करती है। इसका मतलब सरकार और जनता के बीच में गैप नहीं रहता है, जनता की समस्याएं जो है सरकार तक पहुंचती रहती हैं, उनकी इच्छा उनकी मांग जो है सरकार तक पहुंचती है, उसी तरीके से सरकार की बातें भी क्या है जनता तक पहुंचती है। ये सारी चीज़ें जो है क्या है, इसमें मीडिया का जो रोल होता है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। मीडिया में भी अगर हम आगे बढ़ें तो ज़्यादा ये देखें कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने इस काम को और बेहतर बना दिया और और भी आसान बना दिया है। ठीक, तो एक तरीके से मोटा मोटा हम लोगों ने ये समझ लिया कि वास्तव में जो आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में किस प्रकार से काम कर रहा है। और आपने देखा इसमें यही कि जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो रोल है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इसीलिए कहा जाता है कि ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है लोकतंत्र को सुरक्षित रखने में, संविधानवाद को सुरक्षित रखने में, जनता का हित सुनिश्चित करने में। और ये कहा जाए कि हाँ, एक लोकतंत्र की जो एक दिशा और दशा एक तरीके से तय करने की अगर हम बात करें तो उसमें जो है आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहा है। ये मुझे लगता है कि इसका एक पहलू हुआ, दूसरे पहलू पे भी अगर बात करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, तभी जाके आपका अप्रोच जो है कंप्लीट होगा, आपका ऐसे भी कंप्लीट होगा, है ना। तो हम लोगों ने क्या है बहुत अच्छी अच्छी बातें इसमें देख ली, सारी बातें बहुत अच्छी लगी, है ना। अब ये देखने की कोशिश करते हैं कि इसका दूसरा पहलू क्या कहता है, है ना। चलिए कोशिश करते हैं।
आपने आ, जो अभी अपने जो आसपास अपने जो मीडिया है या फिर जहाँ से भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, उन सभी माध्यमों में कई सारी चीज़ें आप लगातार सुन रहे होंगे। जैसे आप सुनते होंगे पेड न्यूज़, है ना, पेड न्यूज़, ठीक। और सुनते होंगे आप, या एक एक को हम लोग थोड़ा सा इसको बात करते चलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। पेड न्यूज़ क्या होता है, है ना। मीडिया को क्या होना चाहिए, स्वतंत्र होना चाहिए, ठीक है ना। मीडिया को स्वतंत्र होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए। और आज के समय की अगर हम बात करें, यानी वैश्वीकरण उदारीकरण के दौर में आज ये कहा जाता है कि सरकारें मिनिमम होती जा रही हैं, है ना, और प्राइवेट सेक्टर को, पब्लिक को, इनको जो है ज़्यादा से ज़्यादा मौके मिल रहे हैं, है ना। तो इसमें जो है आज थर्ड पार्टी, मतलब एक तीसरे पक्ष की बात की जा रही है और उसकी भूमिका को बढ़ाने की बात की जा रही है और उसको बहुत ही महत्वपूर्ण बताया जा रहा है, क्योंकि वैश्वीकरण उदारीकरण के दौर में आप देखेंगे क्या कि सरकार जो है मिनिमम होती जाती है, प्राइवेट सेक्टर को, बाज़ार को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशन मिलता है। तो ऐसे में जनता के हित को सुनिश्चित करने के लिए, साथ ही साथ जो प्राइवेट सेक्टर है वो मनमानापन ना करें, जनता का अहित ना करें, तो इसका मतलब ये है कि उस पर निगरानी रखने के लिए एक तीसरे पक्ष की भूमिका की बात की जाती है। तो तीसरे पक्ष की बात अगर की जाती है तो पहले हम ये समझ लें कि पहला पक्ष क्या है। अगर हम कहते हैं फर्स्ट पार्टी, है ना, फर्स्ट पार्टी कहते हैं तो ये आपका क्या है, गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट और उसकी जितनी भी संस्थाएं हैं, है ना, डिपार्टमेंट है, सब आ जाएगा इसमें, ठीक है। और सेकंड पार्टी की अगर हम बात करते हैं तो सेकंड पार्टी में आपका क्या आ जाता है, बाज़ार, प्राइवेट सेक्टर, है ना, बाज़ार मतलब जो क्या करता है, लाभ हानि के लिए काम करता है, ठीक है। बाज़ार भाई प्रॉफिट एंड लॉस पे ही काम करता है, उसी थ्योरी पे ही काम करता है, यानी जो भी क्या है सरकार नहीं है और सरकार के अलावा है, और जो प्रॉफिट एंड लॉस पे काम करता है वो क्या है आपका सेकंड पार्टी है, ठीक है ना। और एक होता है क्या, थर्ड पार्टी। थर्ड पार्टी में क्या होता है, जो सरकार का हिस्सा नहीं है, जो बाज़ार का हिस्सा नहीं है, वो सारी चीज़ें, जैसे आप एनजीओ वगैरह कह लीजिए, सिविल सोसाइटी को कह लीजिए, है ना, मीडिया को कह लीजिए, ये सभी लोग जो है क्या है, ये थर्ड पार्टी में आते हैं। इसका मतलब ये है कि इनकी भूमिका को बढ़ाने की बात की जा रही है, है ना। इसकी एनजीओज वगैरह भी ले सकते हैं आप, इसमें सेल्फ हेल्प ग्रुप भी ले सकते हैं, बहुत सारे इस तरीके के, है ना। अखिल भारतीय ब्राह्मण सभा, अखिल भारतीय दलित महासभा, अगर ये सब जो संगठन हैं उन सब की बात किया जाए तो वो थर्ड पार्टी में आते हैं और ये प्रॉफिट एंड लॉस पे काम नहीं करते हैं और सरकार में भी ये नहीं होते हैं। अर्थात ये क्या करते हैं, जनहित के काम करते हैं, जनहित के मुद्दे उठाते हैं, जनहित के लिए अपने लोकतंत्र को सुरक्षित रखने के लिए सारे काम इनके होते हैं और इनमें कोई भी प्रॉफिट लॉस वाले कॉन्सेप्ट होता ही नहीं है और ये सरकार के भी क्या है, पार्ट नहीं होते हैं। इसका मतलब ये है कि ये जनहित में काम करते हैं और जनहित के लिए ही क्या करते हैं, ये ये जो है सरकार पर एक प्रकार का दबाव बनाते हैं, सरकार के सामने मांग उठाते हैं और संगठित रूप में सरकार के सामने अपनी चीज़ें प्रस्तुत करते हैं ताकि सरकार को विवश कर सके कि जनहित में वो क्या कर सके, काम कर सके, है ना। आपने देखा क्या कि इसमें एक मीडिया जैसी चीज़ भी है, मीडिया जैसी चीज़ भी है। इसका मतलब ये है कि आज अगर मिनिमम गवर्नमेंट के दौर की अगर बात करते हैं तो मीडिया का रोल जो है और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट मिनिमम हो गई है, बाज़ार मैक्सिमम हो गया है, तो इसका मतलब ये है कि जनहित के वहाँ पे क्या है अवहेलना हो सकती है, इसलिए क्या है मीडिया का रोल और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है। तो इस कॉन्सेप्ट को भी ज़रूर समझिएगा और इसको भी अपने शब्दों में लिखने की कोशिश कीजिएगा। और मुझे लगता है कि ये एक बेहतर एनालिसिस है जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सकते हैं इस पर। इसलिए बहुत ध्यान समझिए, गंभीरता समझिए। अगर आपको लगता है कि नहीं वाकई में ये बेहतरीन चीज़ें हैं, कुछ अलग हट करके हैं, ये एक बेहतरीन एनालिसिस के रूप में हमारे सामने आ रही है, नई चीज़ें मिल रही हैं, आज के संदर्भ मिल रही हैं, तो प्लीज़ बहुत गंभीरता से सुनिए और इन चीज़ों को क्या है आप नोट डाउन करते रहिए और नोट डाउन करके आप जब भी इस तरीके का ऐसे लिखने बैठें तो इन सारी चीज़ों को उसमें शामिल करिए। आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अच्छे मार्क्स मिलेंगे, जाहिर सी बात है आपके सिलेक्शन के लिए वही तो ज़रूरी है ना। चलिए कोशिश करते हैं समझने की। तो अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं क्या, मीडिया के बारे में बात कर रहे हैं। और मीडिया जो है क्या है, थर्ड पार्टी में है, अर्थात तो राज्य का पार्ट नहीं है, अर्थात वो क्या है बाजार का पार्ट नहीं है, यानी प्रॉफिट और लॉस पे काम नहीं करता है। वो क्या करता है, जनहित में काम करेगा, जनहित में काम करेगा और सरकार पर दबाव बना के रखेगा, उसको कंट्रोल में रखेगा ताकि लोकतंत्र मजबूत रहे और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा विकास का अवसर मिल सके, है ना। और मुझे लगता है इसी तरीके से हम सुशासन की प्राप्ति कर सकते हैं, है ना। लेकिन वास्तविक स्थिति क्या है, इस बात को समझिए आप। वास्तविक स्थिति ये है कि आज जो है जो आपको इन्फॉर्मेशन मिलना चाहिए, इन्फॉर्मेशन मिलना चाहिए, सूचनाएं जो मिलनी चाहिए, वो सारी सूचनाएं जो हैं अगर वो सूचना के रूप में ना हो करके अगर इसको आप प्रोडक्ट के रूप में अगर प्रस्तुत कर रहे हैं तो इसका मतलब प्रोडक्ट के रूप में जब भी आएगा तो वहाँ पे प्रॉफिट लॉस का कॉन्सेप्ट आ जाएगा ना। जब प्रॉफिट लॉस का कॉन्सेप्ट आ जाएगा तो जाहिर सी बात है कि फिर वो जो है जो मीडिया जो थर्ड पार्टी का जो क्या है तीसरे पक्ष की भूमिका जो बेहतरीन तरीके से निभा रहा था जनहित के लिए बिना प्रॉफिट और लॉस को सोचे हुए सरकार पे क्या है अंकुश लगाते हुए, तो इसका मतलब ये है कि जब आज सूचना जो है आप प्रोडक्ट के रूप में पा रहे हैं और जो भी मीडिया है वो उसको प्रोडक्ट के रूप में आपके सामने पेश कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है इसमें क्या आ गई है, व्यावसायिकता आ गई है ना। व्यावसायिकता आ गई है तो इसका मतलब ये है कि जो मीडिया का जो धर्म था, मीडिया का जो आ, जो एक काम था, वो सारी चीज़ें क्या है अब आपको कुछ बदली बदली से नज़र आएगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पूरी तरह से बदल गई है, लेकिन हाँ ये है कि एक ट्रेंड दिखाई पड़ रहा है कि चीज़ें जो हैं जैसी होनी चाहिए वैसी नहीं दिखाई पड़ रही हैं। और उसमें जो है आप आज ज़्यादा सुनते होंगे क्या, पेड न्यूज़। पेड न्यूज़ का मतलब क्या हुआ भाई, अगर मान लीजिए क्या है आपका कोई उम्मीदवार है, ये सब चीज़ें उस समय जैसे इलेक्शन का टाइम वगैरह होता है ना, अब तो खैर कॉमन हो गया, हर टाइम ये चीज़ें दिखाई पड़ती हैं, लेकिन कुछ समय पहले तक इलेक्शन के टाइम पे ये चीज़ें ज़्यादा दिखाई पड़ती थी। मतलब ये हुआ कि जो कोई मान लीजिए कोई राजनेता है, कोई नेता है, है ना, उसने क्या किया है, उसने क्या किया है कि कुछ न्यूज़पेपर वाले को, न्यूज़ चैनल्स वाले को कुछ पैसे दे दिए हैं और अपने पक्ष में ही एक्चुअली वो विज्ञापन देता है, लेकिन विज्ञापन को इस रूप में प्रस्तुत करवाता है, ऐसा लगता है क्या है कि वो एक खबर है, वो न्यूज़ है, है ना, और इस तरीके से क्या है अपने पक्ष में एक तरीके का जनमत तैयार करता है और बहुत हद तक उसको उसका फ़ायदा भी मिलता है, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि वास्तव में ये लोकतंत्र हुआ क्या? नहीं ना। ये चीज़ें क्या है, एक तरीके से जनता को बेवकूफ़ बना करके वोट लेने, या फिर कोई औद्योगिक घराने का बंदा है अपनी बेहतर छवि बना करके अपना जो है अपनी कंपनी की ब्रांडिंग कर रहा है, तो ऐसा भी हो सकता है कि वो पैसा दे करके मीडिया में और अपने पक्ष में क्या है इस तरीके से प्रचार प्रसार करवाए अच्छे विचारों का अपने लिए, है ना। तो ये चीज़ें, ये ट्रेंड जो है दिखाई पड़ रहा है। तो ये चीज़ जो है कहीं ना कहीं क्या है, एक जो मीडिया है और ख़ास करके ये कहा जाए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो ज़माना है, उसमें ये क्या कर रहा है, एक तरीके से उस पर प्रश्न चिन्ह लगा रहा है, उसकी भूमिका पर प्रश्न चिन्ह लगा रहा है, अर्थात एक प्रकार से उसकी आलोचना वहाँ पे दिखाई पड़ रही है, ठीक है ना। इसी तरीके से और भी कई सारी चीज़ देखते हैं हम, जैसे आपने सुना होगा मीडिया ट्रायल। अगर पेड न्यूज़ का कुछ एग्जांपल अगर लिखना है तो कुछ एग्जांपल ऐसा लिख सकते हैं पेड न्यूज़ में, कुछ अगर आप डेटा वगैरह देना चाहें। जैसे मान लीजिए क्या है, एक केस आया था नोरा राडिया, शायद मुझे याद आ रहा है जहाँ तक 2010 की बात है ये, है ना, नोरा राडिया ये केस आया था। इसमें जो है ये बात क्या है, ये बात खुल करके सामने आई थी कि किस प्रकार से क्या है पेड न्यूज़ जो है वो उसका चलन चल रहा है, लोग जो है किस तरीके से जो चैनल्स वाले हैं या फिर मीडिया है उसको ख़रीद रहे हैं, वहाँ पैसा दे रहे हैं और इसके बाद अपने पक्ष में क्या कर रहे हैं, ख़बरें चलवा रहे हैं, अपने लिए क्या है एक बेहतर जनमत का निर्माण करवा रहे हैं, अपने लिए कुछ पॉजिटिव चीज़ें जो है जनता के मन में पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये चीज़ें जो है नोरा राडिया वाले केस में। इसके अलावा आप देखेंगे क्या कि कोबरा पोस्ट, आपने सुना होगा इसके बारे में, कोबरा पोस्ट इसने क्या किया था, स्टिंग ऑपरेशन किया था, ठीक है। स्टिंग ऑपरेशन मुझे लगता है कि पत्रकारिता में अनैतिकता वाली चीज़ है, लेकिन क्या करें जब ज़माना ही ऐसा है तो इसका मतलब ये है कि स्टिंग ऑपरेशन के पक्ष में भी आज लोग बोलने लगे हैं ना। अगर ये कहा जाए एथिकल है कि नहीं है तो एथिकल तो नहीं है खैर, लेकिन क्या है कि आज का ज़माना कुछ ऐसा हो गया है कि अगर मान लीजिए क्या है, कहा जाता है कि इस तरीके की जो चीज़ें हैं जो अंदर अंदर गलत तरीके से चल रही हैं, लोकतंत्र में ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए, तो उसको क्या है बाहर निकालने के लिए, जनता के सामने प्रस्तुत करने के लिए, उसका खुलासा करने के लिए इस तरीके के स्टिंग ऑपरेशन होते हैं, जिसको पीत पत्रकारिता कहते हैं शायद, है ना, पीत पत्रकारिता कहते हैं, येलो जर्नलिज्म, है ना। तो कोबरा पोस्ट ने भी ऐसे स्टिंग ऑपरेशन करके इस बात को क्या है उसका खुलासा किया उसने कि किस प्रकार बड़े-बड़े जो मीडिया हाउसेस हैं वो पैसे लेकर के क्या है किसी एक व्यक्ति या किसी औद्योगिक इकाई या किसी नेता के पक्ष में किस तरीके से हवा बनाते हैं, है ना। तो कहीं से भी मेरे समझ से सही नहीं है, क्योंकि जनता जो है अगर उसके मन में इस तरीके की चीज़ें डाली जा रही, भरी जा रही हैं, तो वो अपने स्वतंत्र सोच के आधार पर अपने जो आ, जो नेता है उसका चुनाव नहीं कर रहा है, अपने प्रतिनिधि का चुनाव नहीं कर रहा है। और साथ ही साथ ये भी चीज़ें हैं कि अगर मान लीजिए क्या है कि कोई कंपनी वाला है, कोई औद्योगिक घराना है, अपने पक्ष में कुछ इस तरीके हवा बना रहा है अगर, तो इसका मतलब ये है कि वहाँ भी क्या है एक तरीके से जनता के दिमाग में वो चीज़ भर करके अपने लिए क्या है पॉजिटिव चीज़ें जो है वो पैदा कर रहा है या फिर उसके प्रति जो है एक सकारात्मक सोच पैदा कर रहा है, जैसे वास्तव में वैसा नहीं भी हो सकता है। तो ये चीज़ें हम देख सकते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें जो है आप क्या कर सकते हैं, अपने आंसर में इसको मेंशन कर सकते हैं, ठीक है ना। कुछ जैसे आप ये भी देखेंगे क्या कि एक मुझे याद नहीं आ रहा है, कोई यादव हैं यूपी के, वो एमएलए थे, है ना। तो इलेक्शन कमीशन ने 2011 की बात है शायद, 2011-12 की बात है, तो इलेक्शन कमीशन ने क्या है उनकी जो जो योग्यता थी उसको क्या है उसको निरस्त कर दिया और कहा कि नहीं आप अयोग्य हैं, आप मतलब जो भी उनका जो जो इलेक्ट हुए थे वो उनका सदस्यता जो है वो निरस्त करा दिया, है ना। तो ये चीज़ है, ये चीज़ जो है हुई है, उनका नाम मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा। इसके अलावा एमपी में भी क्या हुआ, नरोत्तम मिश्रा वाला केस आया था, है ना ना हाँ, नरोत्तम मिश्रा वाला केस, उसमें भी यही सारी चीज़ें थी कि उन्होंने अपने पक्ष में क्या है मीडिया को ख़रीदा और मीडिया को ख़रीद करके अपने पक्ष में क्या है जनमत का निर्माण कराने की कोशिश की और इसका जो है उनका इलेक्शन में फ़ायदा मिल सकता था, ये सारी चीज़ें। तो ये भी बातें आई इलेक्शन कमीशन के सामने और फिर मामला कोर्ट पर भी चला, है ना। तो ये सब चीज़ें जो है दिखाई पड़ती हैं और इनके पीछे जो चीज़ है वो क्या है, आपका पेड न्यूज़ है ना, पेड न्यूज़ है। और ये जो है प्रवृत्ति बहुत तेज़ी से चल रही है, इसीलिए क्या है कि आप जो है ध्यान दीजिएगा इन चीज़ों का कि वास्तव में ये पेड न्यूज़ है या एक्चुअल में ऐसी कोई चीज़ है, है ना। दोनों का फ़र्क आप समझिएगा। इसमें भी मीडिया भी, इसमें भी आपका जो मीडिया इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहा है, क्योंकि आपको तार्किक बना रहा है, जागरूक बना रहा है। तो कम से कम ये है कि चश्मा जो है वो ऑब्जेक्टिविटी वाला लगाइएगा और ये देखिएगा कि आपका जो नेता है, आप भले उसके बारे में कुछ पूर्वाग्रह रख सकते हैं, लेकिन ऑब्जेक्टिविटी के साथ देखिएगा कि हाँ भाई आ, ये व्यक्ति जिसके बारे में हम अच्छा सोच रहे हैं, हो सकता है वो गलत भी हो, है ना। तो इस तरह की चीज़ें, क्योंकि सही व्यक्ति का चुनाव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना। लोकतंत्र तो हमारे लिए ना भाई, हमारा शासन है ना, तो अपने शासन को बरकरार रखने के लिए क्या है, हमको क्या है थोड़ा तार्किक बनना पड़ेगा, है ना, ऑब्जेक्टिविटी का चश्मा लगाना पड़ेगा। चलिए, और जो निगेटिव चीज़ें हैं हम उसको देखने की कोशिश करते हैं। आप अगर ये कहें कि आपने अभी हाल फिलहाल में सुना होगा मीडिया ट्रायल, है ना, मीडिया ट्रायल सुना होगा आपने। मतलब ये है कि ट्रायल तो कहाँ होता है, जुडिशरी में होता है ना, न्यायपालिका में होता है। लेकिन आपने देखा क्या है कि जो मीडिया है वो मीडिया भी आजकल बहुत ट्रायल कर रही है, ठीक है। आपने देखा होगा अभी आर्यन खान जो शाहरुख खान के बेटे हैं, उनके मामले में भी आपने देखा होगा। इसके अलावा संजय दत्त भी एक समय जो है, जो 1992 का जो विस्फोट हुआ था मुंबई में, उसमें भी इस तरीके की चीज़ें देखी गई। आरुषि तलवार वाला जो मामला है उसमें भी मतलब एक ऑनर किलिंग हुई थी, उसमें भी हेमराज और आरुषि, आरुषि नाम की लड़की थी, हेमराज नौकर था, वहाँ हत्या हुई थी, उसको भी ऑनर किलिंग। तो तलवार दंपति को ही पूरा मीडिया पहले से ही क्या बना दिया, एकदम अपराधी क्रिमिनल घोषित कर दिया, है ना।
तो समझिएगा कि कितनी ये क्या है बुरी चीज़ है। और लोकतंत्र में जो एक सिद्धांत होता है कि वहाँ पे लोकतंत्र में विश्वास जो बना रहे, इसलिए नेचुरल जस्टिस यानी प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत को बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से क्या है उसको लागू करने की कोशिश की जाती है और उसको इम्पोर्टेंट समझा जाता है, है ना। और कोशिश की, की जाती है कि न्याय हो ही ना बल्कि न्याय होते हुए दिखाई भी पड़े, है ना। तो नेचुरल जस्टिस की अगर हम बात करते हैं तो नेचुरल जस्टिस में आपको ये दिखाई पड़ेगा कि जब भी आप न्यायपालिका की अगर बात करते हैं, न्यायपालिका न्यायपालिका के पास जब भी कोई अपराधी पहुंचता है, है ना, क्योंकि आप हमेशा याद रखिएगा कि ये वाली लाइन जो बहुत ही महत्वपूर्ण है नेचुरल जस्टिस के लिए भी, डेमोक्रेसी के लिए भी, इंसानियत के लिए भी, कि सौ जो है अपराधी भले छूट जाए लेकिन एक निर्दोष जो है उसको सज़ा ना मिले। इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपने भी सुना होगा इस चीज़ को, है ना। तो यहाँ पे न्यायपालिका जो है वो किसी कोई अपराधी अगर वहाँ पहुँचता है तो अपराधी जब वहाँ पहुँचता है तो अपराधी के बारे में उनका जो पहला विचार होता है वो ये होता है कि उसको जो है बिल्कुल इनोसेंट मान करके ही क्या करते हैं, है ना, वो इनोसेंट मान के ही क्या करते हैं उसके बारे में कुछ भी सुनवाई करते हैं। मतलब इनोसेंट का मतलब निर्दोष मानना, समझ रहे हैं ना, उनको क्या है निर्दोष मान करके क्या किया जाता है, उस एक्यूज्ड जो होता है उसके बारे में पूरी सुनवाई की जाती है। लेकिन मीडिया ट्रायल क्या होता है भाई, मीडिया अपने से ही क्या करती है, कुछ इन्वेस्टिगेशन किया, उससे कोई रिजल्ट निकाल लिया, उसके बाद क्या है, एक मान लीजिए ए नाम का व्यक्ति है और उसके बारे में पहले से घोषित कर देते हैं कि ये क्या है अपराधी है, इसने इस अपराध को किया है, और तरह तरह के प्रमाण जो है उसके बारे में दे देते हैं, है ना। अब होता ये है कि पहले से ही अपराधी घोषित कर दिया गया है, इसका मतलब ये है कि जो न्यायपालिका का जो पूरा प्रोसीजर है उसमें कहीं ना कहीं मीडिया जो है एक ऐसे जनमत का निर्माण अगर कर दे रहा है, और यही चीज़ सब हर जगह हाईलाइटेड है पब्लिक डोमेन में, इसी पे ही सारी जो चर्चाएं हो रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो न्यायपालिका पे भी एक प्रकार का दबाव डाल देता है। और न्यायपालिका जिसको क्या है एक पहला आधार वाकई ये है कि उसको क्या है निर्दोष मान करके उसके प्रति सुनवाई करे उस अपराधी के प्रति, वहाँ पर क्या हो जाता है कि वहाँ पर पब्लिक प्रेशर में क्या होता है न्यायपालिका कभी कभी दबाव में भी आ जाती है और पहले से ही क्या है उसको अपराधी मान करके फिर उसके बाद क्या होता है सारी बातें होने लगती हैं। इसका मतलब क्या हुआ, एक जो हमारा लोकतांत्रिक सिद्धांत है, जो प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत है, जो एक इंसानियत की बात की जाती है, मानवतावाद की बात की जाती है, उन सब के विपरीत जाके क्या है मीडिया ट्रायल आप दिखते हैं क्या कि एक खतरनाक प्रवृत्ति, एक बहुत ही बुरी प्रवृत्ति क्या है उसको बढ़ावा देती हुई नज़र आ रही है। इसका मतलब ये हुआ कि आप इस तरीके से चीज़ देख सकते हैं। जैसे आप देखिए आर्यन खान वाले जो केस की अगर बात करें तो बाद में चल के क्या हुआ, निर्दोष साबित हुआ, कहीं कोई पुख्ता सबूत मिला ही नहीं। और अब तो ये बात हो रही है कि जो क्या नाम था उनका, समीर वानखेड़े शायद है ना, उनके खिलाफ जो है कार्रवाई करने के जो है आदेश दिया है न्यायपालिका ने। इसके अलावा कई सारे ऐसे केसेस आपने देखे होंगे जहाँ पे क्या है, हाँ कुछ दिनों पहले जमाती वाला केस भी आपने देखा होगा। अभी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है कि वहाँ पे क्या है इस तरीके का उन्होंने कोई काम किया ही नहीं है, लेकिन आप देख रहे होंगे मीडिया पे क्या है लगातार जमाती जमाती, इन्होंने कोरोना बम फोड़ दिया, ये सारी चीज़ें है ना। तो इस तरीके की चीज़ें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, है ना। तो इस तरीके की चीज़ें, और उसी सुशांत सिंह राजपूत वाले केस में देख लीजिए, है ना, जो वो लेडी थी, क्या नाम था उनका, एग्जैक्टली अभी याद नहीं आ रहा है, रिया चक्रवर्ती, हाँ रिया चक्रवर्ती। तो रिया चक्रवर्ती के मामले में देखिए क्या है, किस तरीके से मीडिया ट्रायल चला, आपने देखा किस तरीके से सनसनीखेज जो है वो क्या है समाचार प्रस्तुत किया जा रहा था। मुझे तो लगा कि वो कहीं आ, मतलब जो उनका टेबल है उसे कहीं तोड़ करके उधर ना गिर जाए, कभी कभी मुझे ऐसा भी लगा। तो ये चीज़ें जो है, इतना सनसनीखेज बनाना, समाचार को समाचार के रूप में प्रस्तुत ना करना, है ना, सेंसेशन, मतलब ये सब चीज़ें बहुत ही अजीब सी बातें हैं। और इस तरीके की चीज़ें अगर दिखाई पड़ रही हैं तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं ये मीडिया का जो है क्या है एक तरीके का नकारात्मक स्वरूप है, है ना। इसी तरीके से आप देखेंगे क्या फेक न्यूज़ का ज़माना चल रहा है इस वक्त, है ना। अगर आप कहते हैं क्या alt news dot com, alt news dot com, अगर इसकी बात करें हम तो आज ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया। क्यों हो गया भाई? इसलिए महत्वपूर्ण हो गया है कि आज जो है क्या है फेक न्यूज़ जो है हर तरफ हर तरफ प्रसारित हो रही है, सोशल मीडिया के माध्यम से भी। और लोग जो हैं कभी-कभी क्या होता है फेक न्यूज़ की वजह से एक गलत तरीके के जनमत का निर्माण होता है, और कभी-कभी क्या होता है कि कुछ ऐसी चीज़ें प्रसारित की जाती हैं जिससे लोगों की भावनाएं भड़कती हैं, और भावनाएं भड़कती हैं तो इसका मतलब क्या है वो भीड़ का शक्ल ले लेती हैं और त्वरित न्याय करने पर उतारू हो जाती हैं। जो कहीं से भी लोकतंत्र को सुरक्षित रखने का या लोकतंत्र का एक विकास करने का कहीं से भी कोई तरीका ये नहीं है। आप अपने लिए क्या कर रहे हैं, एक तरीके से एक निरंकुशता को बढ़ाने वाली जो काम है, मतलब इसको इस तरीके से कहें कि अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने वाला काम कर रहे हैं, है ना। तो मुझे लगता है कि ये चीज़ें जो हैं इसमें जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो रोल है यहाँ पे निगेटिव ज़्यादा दिखाई पड़ रहा है। इस तरीके की चीज़ें वहाँ पे नहीं होनी चाहिए, है ना। और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो क्या है नकारात्मकता के रूप में आपके सामने आ रही हैं। और इस तरीके की नकारात्मकता की अगर बात करें, आप आ, कुछ और भी समझिए, जैसे आ, और क्या कह सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के बारे में कुछ नेगेटिव बातें, बहुत सारे ऐसे एग्जांपल तो हैं ही हैं। खैर चलिए, मुझे लगता है कि एनफ है, इतनी बातें अगर कर लिया आपको एक अप्रोच मिल गया है, बाकी ऐसे तो आपको खुद ही लिखना है ना। ये सारी चीज़ें देखने के बाद अब मांग जो है उठनी स्वाभाविक सी बात है ना। लोकतंत्र में जनता जो है वो इस तरीके की मांग करेगी ही करेगी कि भाई इतनी नेगेटिविटी जो चीज़ें निगेटिव चीज़ें जो दिखाई पड़ रही हैं उनको क्या करना है, सकारात्मक करना है। इसका मतलब सरकार को कुछ ऐसे कदम उठाना है जिससे क्या हो सके कि इन सब चीज़ों पे अंकुश रखा जा सके। अभी कुछ दिनों पहले जो है आपने सुना होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने मीडिया पे जो है मीडिया के रेगुलेशन के लिए सरकार से पूछा कि भाई ऐसा आप क्या कर रहे हैं जिसमें क्या है मीडिया का रेगुलेशन जो है बेहतर तरीके से किया जा सके। तो सरकार का जो पक्ष था वो पक्ष कुछ चौंकाने वाला सा लगा। वो इस तरीके से चौंकाने वाला लगा कि सरकार ने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सभी का नहीं बल्कि जो आपका डिजिटल मीडिया है, डिजिटल मीडिया है इसका मतलब आपका जैसे मान लीजिए ओ टी टी है, है ना, ओ टी टी है, और फिर इसके अलावा ऑनलाइन जो आपका न्यूज़ चैनल्स है ना, ऑनलाइन न्यूज़ चैनल्स जो हैं आपके, है ना, ये हो गया, और इसी तरीके के दूसरे भी चीज़ें हैं ना। उन्होंने क्या कहा, सरकार का जो पक्ष था वो ये कहा कि इन पर जो है ये डिजिटल माध्यमों पर क्या करना है, कंट्रोल करना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है ज़्यादा अश्लीलता दिखाई पड़ रही है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी दिखाई पड़ रही है जिसको कि समाज में नहीं दिखाया जाना चाहिए, और इसके अलावा कुछ भी ये लोग क्या कर रहे हैं, न्यूज़ चला दे रहे हैं, ऐसी चीज़ें उन्होंने बताया, सरकार ने बताया सुप्रीम कोर्ट में। अगर व्यक्तिगत रूप से अगर आप मुझसे पूछें, व्यक्तिगत रूप से अगर मेरी राय जानना चाहें, अगर मैं बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं हूँ, लेकिन फिर भी अगर मैं यहाँ खड़ा हूँ तो मैं चाहूँगा कि मैं अपनी व्यक्तिगत राय आपके सामने पेश करूँ। मेरी व्यक्तिगत राय जो है वो ये है कि मीडिया पर अगर गवर्नमेंट का कंट्रोल अगर हो रहा है, वो भी डायरेक्ट कंट्रोल, ध्यान रखिएगा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में फ़र्क है, है ना। तो अगर डायरेक्ट कंट्रोल अगर हो रहा है, क्योंकि ना इसके लिए सरकार ने आदेश जारी कर दिया है, ठीक है ना, इसके लिए सरकार ने आदेश जारी कर दिया है कि इन पे क्या है, कंट्रोल किया जाएगा। और किसके द्वारा कंट्रोल किया जाएगा, ये आपका जो सूचना और प्रसारण मंत्रालय है, यानी सरकार का अंग है ना, सूचना और प्रसारण मंत्रालय, सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा क्या किया जाएगा, इस पर पूरा कंट्रोल किया जाएगा। इनके जो खिलाफ जो शिकायतें आएंगी वो सुनेगा, और इसके अलावा जो भी वहाँ पे एक्शन लेना होगा वहाँ पे ये मंत्रालय लेगा। इसका मतलब ये है कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय की अगर बात करें तो ये क्या है, सरकार का अंग है। इसका मतलब सरकार का डायरेक्ट कंट्रोल क्या हो रहा है, इस पे हो रहा है। ये बात समझिएगा आप, है ना। अब जब डायरेक्ट कंट्रोल हो रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि आ, ऐसे में अगर आप एक आंकड़ा देखें आप कि जो आ, भारत में जो आ, जो मीडिया की स्वतंत्रता का जो इंडेक्स आया है, अगर उसकी बात करें, यानी प्रेस की आज़ादी का जो इंडेक्स आया, सूचकांक आया है, अगर उसकी बात करें, जो शायद रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर, हाँ, ये संस्था जो है इसको, इस इंडेक्स को तैयार करती है और हर साल जो है रिलीज़ करती है। अगर इसका थोड़ा सा डेटा देखेगा, 2016 से अगर बात करें हम, तो हम जो है ना, मतलब हमारी स्थिति लगातार ख़राब ही होती गई। मान लीजिए 133 अगर उस समय था, तो अब धीरे धीरे आते आते अब 2021 में अगर हम आते हैं तो 2021 में हम कहाँ पहुँच गए, 142 रैंक में पहुँच गए। हम, मुझे लगता है कि आउट ऑफ 189 कंट्रीज़ में हम 142 पे हैं। और अभी यानी 2022 की अगर हम बात करते हैं तो इसमें क्या है, 22 में हम 150 फिफ्टी पे पहुंच गए। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि ये वर्स्ट कंडीशन है, वर्स्ट कंडीशन है। पूरी दुनिया में भी क्या हो रहा है, हमारी मीडिया के बारे में क्या हो रहा है, ये कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा आज़ादी नहीं है। अगर हम ये कहते हैं कि अमेरिकी विदेश मंत्रालय की अगर बात करें हम, अमेरिकी विदेश मंत्रालय, विदेश मंत्रालय की अगर एक रिपोर्ट की बात रिपोर्ट की बात करें तो अमेरिकी विदेश मंत्रालय के रिपोर्ट का जो पिछले साल जो रिपोर्ट उन्होंने पेश की है उसमें ये कहा गया है कि भारत में यानी इंडिया में जो सरकार के ख़िलाफ़ जो मीडिया अगर बोल रहा है, इसका मतलब ये सरकार उसको डराने की कोशिश कर रही है, उसके ख़िलाफ़ एक्शन ले रही है। इसका मतलब ये है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी हमारे लोकतंत्र जो कि क्या है कि बहुत मजबूत और अच्छा और विकास होता हुआ लोकतंत्र, बड़ा लोकतंत्र, न जाने कितने जो है अच्छे अच्छे शब्दों से नवाजे जाते थे, और इस तरीके की छवि अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे हमारी जा रही है तो क्या ये हमारे लिए कहीं से भी बेहतर है? मेरे समझ से नहीं है बेहतर, है ना। क्योंकि हमारी इसी छवि की वजह से ही आप समझिए इस चीज़ को कि हमने क्या है एनपीटी सीटीबीटी पे हस्ताक्षर नहीं किया है, उसके बाद भी हमको न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप से समर्थन मिल रहा है और हमको अपने परमाणु कार्यक्रम को चलाने के लिए वहाँ से यूरेनियम मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारी उसी छवि की बदौलत ना, नहीं तो वहाँ तो एकदम स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि जिन्होंने एनपीटी और सीटीबीटी पे हस्ताक्षर नहीं किया है उसको न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप जो है वो क्या ईंधन जो है वो सप्लाई नहीं करेगा। लेकिन इसके बाद भी हमारे पक्ष में अगर चीज़ें हैं तो इसका मतलब इस तरीके की अगर चीज़ें अगर दुनिया के सामने जा रही तो हमारी छवि ख़राब होगी ना। हमारी छवि ख़राब होगी तो जाहिर सी बात है कि हमको क्या है उसका नुकसान बहुत ज़्यादा होगा और कई दिशा में होगा और काफ़ी लंबे समय तक होगा, है ना। इसलिए क्या है, और ये हमारे लोकतंत्र के लिए भी कहीं से भी अच्छा नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि इस चीज़ को समझिएगा कि सरकार का जो डायरेक्ट जो नियंत्रण होना चाहिए मीडिया पे होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, है ना। और सत्ता जो है एक बुराई है, हमेशा याद रखिएगा। सत्ता है इसका मतलब ये है कि वो अपने लिए जो है हमेशा अपनी सत्ता को बनाए रखने के लिए पब्लिक के सामने अपनी छवि को हमेशा दुरुस्त बनाए रखना चाहेगी। इसलिए कोई भी आलोचना, कोई भी उसके ख़िलाफ़ कोई बात होगी, हमेशा जो है उसको दबाने की कोशिश करेगी। आप हमेशा सुनते होंगे मीडिया वगैरह पे, सोशल मीडिया पे भी चीज़ें चलती हैं। कुछ बड़े बड़े पत्रकार हैं जिनका नाम लेना मुझे लगता है उचित नहीं है यहाँ पे, लेकिन बड़े बड़े पत्रकारों के द्वारा ये कहा गया है, और ऐसा नहीं है कि कोई एक राजनीतिक दल की बात है, ये कांग्रेस सरकार हो, बीजेपी की सरकार हो, कोई भी सरकार हो, है ना। जैसे आ, कहा गया कि आ, हमेशा मतलब हर सरकार के जो है कार्यकाल में वहाँ पीएमओ से फ़ोन आता है मीडिया हाउसेस के पास कि आप ये खबर नहीं चलाएंगे या इस खबर को आप बिल्कुल किनारे करिए या ये खबर चलाइए, इस तरीके की चीज़ें वहाँ पीएमओ से फ़ोन आते रहते हैं, कहा जाता है ऐसा, देखा तो नहीं है खैर। तो इस तरीके की चीज़ें अगर हो रही हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि ये चीज़ें जो हैं कहीं भी किसी भी तरीके से आपके लोकतंत्र के लिए बेहतर नहीं है, है ना। तो थोड़ा सा जैसे कि मैं अपना विचार अगर आपको बता रहा हूँ तो वो ये है कि मैं किसी भी तरीके से मीडिया पर कंट्रोल जो है पसंद नहीं करता हूँ। एक ऐसा सिस्टम डेवलप होना चाहिए जिसमें क्या हो, सेल्फ रेगुलेशन हो मीडिया का, और साथ ही साथ जो सिविल सोसाइटी है, सिविल सोसाइटी उसमें इम्पोर्टेंट रोल अदा करे, है ना। और इसके अलावा कुछ स्वायत्त निकाय वगैरह जो है वो बनाए जाएं जो क्या कर सके इस तरीके से अपना कंट्रोल जो है वो कर सके। कंट्रोल क्या करें मतलब उसको रेगुलेट करें इस तरीके से कि वो जो है जो कोड है, जो जो एथिक्स है उसका जो है डेविएशन वहाँ पर ना दिखे, वायलेशन ना दिखे, है ना। तो इस तरीके की चीज़ें करना है। और धीरे धीरे जब समाज विकास होता जाएगा और लोग जो है पढ़ लिख करके थोड़ा तार्किक होने लगेंगे तो मुझे लगता है कि फिर मीडिया भी जो है क्या है कि बेहतर काम करने लगेगा। क्यों? क्योंकि आज जो है अगर मान लीजिए पेड न्यूज़ है या मीडिया ट्रायल है या जो भी चीज़ें करता है तो जो टीआरपी जो बढ़ाने के लिए करता है ना, तो टीआरपी में वही चीज़ें होती है कि जो पब्लिक पसंद करती है, जो पब्लिक पसंद करती है अगर वही चीज़ सर्व की जा रही है तो जाहिर सी बात है उसकी टीआरपी बढ़ेगी ना। मतलब ये हुआ कि समाज अगर क्या है उसकी डिमांड बदल जाए, अगर वो तार्किक हो जाए, अच्छा सोचे, निष्पक्ष सोचे, मानवतावाद हो उसमें, तो मुझे लगता है कि फिर मीडिया को भी क्या है मजबूरी में बदलना पड़ेगा, है ना। और ये चीज़ें जो है समझते हैं हम थोड़ा सा आगे भी इन सब चीज़ें, इस खैर सुझाव में आप लिख सकते हैं। अभी थोड़ा ये समझें हम कि अभी हमारे पास क्या क्या चीज़ें ऐसी है जिस पे ये देख सकते हैं हम कि मीडिया का रेगुलेशन जो है वो हो रहा है, है ना। तो जैसे मान लीजिए क्या है ओटीटी, ओटीटी प्लेटफॉर्म की अगर बात करें तो उसमें ठीक है वो सारी चीज़ें हैं ना, लेकिन आप ओटीटी का मतलब समझते हैं। ओटीटी का मतलब होता है क्या, ओवर द टॉप, है ना, ओवर द टॉप. इसमें होता क्या है, इसमें ये होता है कि इसमें जो ऐप होती है या इसके द्वारा जो सेवाएं प्रस्तुत की जाती हैं तो वो सेवाएं जो हैं जो यूज़र होता है, जो उपभोक्ता होता है, वो इंटरनेट के माध्यम से प्राप्त करता है, है ना। तो यही क्या है आपका ओटीटी है, ठीक है ना। तो इसमें क्या है, जैसे मान लीजिए फिल्म वगैरह अगर दिखाई जा रही है ना, और भी बहुत सारे कंटेंट होते हैं, तो हमारे देश में क्या है 1992 का, सॉरी 1952 का एक्ट है सिनेमेटोग्राफी, सिनेमेटोग्राफी मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, है ना, सिनेमेटोग्राफी एक्ट, ठीक है, 1952 का है, ठीक है। और एक है 1995 का है, हाँ 1995 का है शायद, एक बार क्रॉस चेक करके देख लीजिएगा, है ना। 1995 का है ये जो है वो है आ, cable TV network network regulation act, हाँ ये है रेगुलेशन एक्ट 1995 का है, है ना। इसके अलावा आप देखेंगे क्या कि आईटी एक्ट भी है, आईटी एक्ट है ये 2000 का है। आपने सुना होगा, बड़ा चर्चा में रहा है 66A, जिसके तहत जो है कुछ छोटे छोटे बच्चे जो हैं, मतलब छोटी छोटी लड़कियां ही थी समझ लीजिए, 18-20 साल के बच्चे ही थी, उनको क्या है सरकार की आलोचना करने के नाम पे जेल में ठूंस दिया गया, उसके खिलाफ जो है कार्रवाई शुरू हो गई, है ना। तो इसका मतलब ये है कि ये 66A जो है बहुत हाईलाइटेड था, ये जो है कहाँ आईटी एक्ट का ही एक है, वो सेक्शन है।
आ, मेरी इन सब बातों से आपको ये बात समझ में आ रही है ना कि आपको करंट की न्यूज़ जो है बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसमें भी आपको न्यूज़पेपर न्यूज़पेपर बहुत अच्छे से पढ़िएगा तभी इस तरीके के टॉपिक को इस तरीके से कवर कर पाइएगा। अदरवाइज़ फिर आप जो है रेडीमेड चीज़ें आपको जो मिल रही हैं उसमें आपकी मौलिकता नज़र नहीं आएगी, है ना। आप भी समझ सकते हैं इस चीज़ को कि जो सब लोग लिख रहे हैं वही चीज़ें आप भी लिख रहे हैं, उसमें आपकी कोई मौलिकता नहीं है, तो इसका मतलब नंबर बहुत ज़्यादा पाने की गारंटी है नहीं, है ना। इसलिए न्यूज़पेपर पढ़िए, एडिटोरियल आर्टिकल वगैरह सब सारी चीज़ें पढ़िए, अपना विचार डेवलप कीजिए, अपने विचार को डायमेंशन दीजिए, ये सब चीज़ कीजिएगा तो आपको एसे में, इंटरव्यू में या फिर जो भी चीज़ आप लिख रहे हैं, जो भी चीज़ें वहाँ पे प्रेजेंट कर रहे हैं, सभी चीज़ में क्या है एक फ़र्क नज़र आएगा और आपके सफलता के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना है आपको, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ें हैं। इसके अलावा और भी चीज़ें हैं, और चीज़ें हम क्या कह सकते हैं, जैसे एक है national broadcast broadcasters standard authority, है ना, एक ये है। ये जो अथॉरिटी जो बनी है ना, ये क्या है, एक स्वायत्त निकाय है, एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो एनबीए के अंडर में काम करती है। एनबीए ने ही इसका क्या किया है, स्थापना किया है। एनबीए का मतलब क्या हुआ, नेशनल ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन, है ना। और इसने क्या किया है, नेशनल ब्रॉडकास्टर्स स्टैंडर्ड अथॉरिटी, इसका क्या किया है, एक स्वायत्त निकाय के रूप में स्थापना किया है, जो क्या करता है, इस तरीके से जो न्यूज़ ब्रॉडकास्ट वगैरह होता है ना, इसके मामले में शिकायतें वगैरह सुनता है, उस पर निगरानी रखता है, ये सारी चीज़ें, है ना। और इसके साथ ही साथ आप देखेंगे क्या, 2008 की अगर हम बात करें, 2008 में एक जो है स्पेशली नाम भी यही था कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया monitoring, हाँ मॉनिटरिंग सेंटर, है ना, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मॉनिटरिंग सेंटर, ये तो 2008 में क्या किया गया था, इस संस्था को स्थापित किया गया किया गया था, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे क्या है निगरानी रखती थी, है ना। इस तरीके की और भी चीज़ें हो सकती हैं, और भी चीज़ें होंगी, है ना। और एक जो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है उसको भी समझ लेते हैं। जैसे आप देखेंगे क्या कि हमारा जो है आर्टिकल नाइनटीन वन की बात करें ना, इसमें क्या है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है ना। अभिव्यक्ति की आज़ादी मतलब उसमें प्रेस भी आ जाता है, मीडिया भी आ जाता है आपका, ठीक है ना। उसकी आज़ादी के बारे में बात कही गई है कि भाई लोकतंत्र में आज़ादी होनी चाहिए, अभिव्यक्ति की आज़ादी होनी चाहिए, उसी में मीडिया की भी आज़ादी शामिल की जाती है ताकि लोकतंत्र को सुरक्षित रखा जा सके और सरकार को सीमित और मर्यादित रखा जा सके, यानी संविधानवाद को वहाँ पे बचा के रखा जा सके, है ना। और इसी के साथ साथ जो है आप देखेंगे क्या कि आप अपने संविधान में ही आपको जो आज़ादी दी गई है उसी के साथ ही रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन भी दिया हुआ है, यानी युक्ति युक्त निर्बंधन की बातें भी की गई है। अर्थात किन आधारों पर, तार्किक आधारों पर आपकी इस आज़ादी को क्या किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है, सीमित किया जा सकता है, है ना। तो इस इस आधार पे भी आप क्या है, आप कोर्ट में जा सकते हैं, ठीक है ना। इस आधार पे भी आप कोर्ट में जा सकते हैं कि किसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या किसी मीडिया हाउस ने आपके क्या है, आपके फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन किया है, या फिर उसने कुछ अश्लील अश्लीलता की है, या फिर ये भी कह सकते हैं कि सरकार अगर क्या सुरक्षा चीज़ें, सुरक्षा वाले जो जो चीज़ें होती हैं उसमें कहीं से इंटरफेयर अगर दिखाई पड़ रहा है मीडिया का, तो सरकार भी वहाँ पे एक्शन ले सकती है। इसके अलावा आप मीडिया में कुछ इस तरीके की चीज़ें हो रही है जो क्या है कि हमारे विदेशों के साथ संबंध जो है वो ख़राब कर रहा है। तो कई सारे ऐसे ग्राउंड है जिस आधार पे आप क्या कर सकते हैं, अपने मीडिया को आप कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है ना। इतनी सारी चीज़ें हैं, है ना। तो इसका मतलब ये है कि इसी को ही आप क्या करें, एक बेहतर तरीके से इस्तेमाल करें और वहाँ पे आपका उद्देश्य जो हो ये ना हो कि हमको क्या है मीडिया को कंट्रोल करना है, क्योंकि अगर ये उद्देश्य है तो हमेशा है कि आप इस कोशिश कर रहे हैं कि अपने फेवर में आप मीडिया को बताने और बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कहीं से भी लोकतंत्र के लिए बेहतर चीज़ नहीं है। इसका मतलब ये है कि इस तरीके की चीज़ें अगर करना है आपको, तो इस तरीके की चीज़ें करना है तो आपके पास मेरे समझ से काफ़ी कुछ है, कर किया जा सकता है, है ना। और अगर आपका उद्देश्य वही है कि कंट्रोल ही करना है तो इसका मतलब ये है कि फिर आपकी नीयत पे शक होना तो स्वाभाविक सी बात है, है ना। तो हमें आपको सोचना है कि हम एक नागरिक हैं और अपनी आज़ादी को हम छोड़ना चाहते हैं, फिर से परतंत्र होना चाहते हैं, रेगुलेट होना चाहते हैं, या फिर एक जनता के शासन चाहते हैं, एक्चुअल में जो लोकतंत्र है उसको चाहते हैं, है ना। तो मेरा जो पर्सनल व्यू है वो तो आपको मैंने बता ही दिया है कि मेरा पर्सनल व्यू ये है कि आ, मीडिया पे कंट्रोल जैसी चीज़ जो है वो भी डायरेक्ट वो नहीं होना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि जब आप कंक्लूड करें वहाँ पे तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो रोल है, अगर आप निष्कर्ष की बात कर रहे हैं, है ना, निष्कर्ष की बात कर रहे हैं, तो आप इसको इस तरीके से निष्कर्ष दे सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो रोल है लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपने समझा ही दिया वो सारी चीज़ें। कुछ जो है सकारात्मकता ज़्यादा है, कुछ नकारात्मकता भी समय के साथ इसमें आ गई है। तो इसका मतलब ये है कि उन नकारात्मकता को दूर करने के लिए सरकार के द्वारा जो प्रयास किया जा रहा है वो प्रयास जो है अगर डायरेक्ट कंट्रोल का है, ये मेरा अपना अप्रोच है। अगर आप इत्तेफाक रखते हैं इन चीज़ों को तो इसका मतलब ये है कि आप भी उस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं। अगर अब क्या है, जितने भी विकसित पश्चिमी देश हैं ना, वहाँ पे क्या है कि मीडिया पे कंट्रोल को, किसी भी तरीके के कंट्रोल को, गवर्नमेंट का खास तौर पे, है ना, उसको क्या है कि उसको अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा जागरूक हैं और जागरूक होने के नाते वो क्या है अपने लोकतंत्र को, अपनी आज़ादी को हमेशा जो है उसको सबसे ज़्यादा प्राथमिक मूल्य के तौर पर लेते हैं और उसके दिशा में कोशिश करते रहते हैं, लड़ते हैं वो लोग, है ना। तो मुझे लगता है कि ये सभी के लिए ज़रूरी है, है ना, ये सभी के लिए ज़रूरी है। इसका मतलब ये है कि हमें भी इस बात को सोचना चाहिए, हमारा अप्रोच भी कुछ ऐसे ही होना चाहिए कि आज़ाद मीडिया बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ज़रूरी है, अनिवार्य है, महत्वपूर्ण है, जो भी आप इसके लिए कह सकते हैं वो है। अगर इसमें कुछ नेगेटिविटी अगर आ गई है तो इस नेगेटिविटी को या नकारात्मक पक्ष को दूर करने के लिए सरकार को सरकार को प्रत्यक्ष नियंत्रण करने से बचना चाहिए, प्रत्यक्ष नियंत्रण करने से बचना चाहिए, ठीक है ना। इसको क्या है, आप कुछ ऑटोनॉमस बॉडी, जैसे हमने एनबीएसए देखा जो एनबीए ने स्थापित किया है ना, उस तरीके की क्या है स्वायत्त निकाय जो है आप क्या करें, स्थापित करें। और इसके साथ ही साथ स्वायत्त निकाय ना, ठीक है, स्वायत्त निकाय स्थापित करें। इसके साथ ही साथ आप क्या करें, जो सिविल सोसाइटी है इसकी भूमिका को क्या करें, इसमें बढ़ा दें, है ना। सिविल सोसाइटी है उसकी भूमिका को बढ़ा दें। और इसके अलावा हमारे पास पहले से जो चीज़ें हैं आ, कुछ रेगुलेट करने वाले, हम उन्हीं को ही क्या करें, इफ़ेक्टिव तरीके से उसका इस्तेमाल करें, ताकि जो है हम मीडिया को प्रत्यक्ष रूप से नियंत्रित करने के बजाय उसको हम क्या है एक दिशा दे सकें, है ना। तीसरी बात यह है कि अपना जो है एजुकेशन सिस्टम को ठीक करें। मुझे लगता है कि पब्लिक की डिमांड पे ही ये चीज़ें जो नकारात्मकता है वो ज़्यादा दिखाई पड़ती हैं, है ना। पब्लिक उस चीज़ को देखना ही नहीं पसंद करेगी तो जाहिर सी बात है कि मीडिया वाले ये सर्व ही क्यों करेंगे इन चीज़ों को, है ना। तो इसीलिए क्या है कि इसमें जो आपने देखा, क्या इसमें ये देखा, पहली जो इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम शुरू से बात कर रहे थे वो ये था कि आप टॉपिक को पकड़ कर चलिए, है ना, आप टॉपिक को पकड़ करके चलिए और पकड़ करके उस पूरा जो ऐसे है उसी पे ही पूरा फोकस कीजिए, की पॉइंट्स पे अपना फोकस कीजिए और उसके संदर्भ में जितनी चीज़ें हैं, इर्द गिर्द जितनी भी चीज़ें हैं वो जब आप प्रस्तुत करें तो वहाँ ज़रूर ध्यान रखें कि आपका अप्रोच उसमें कैसा है, है ना। एक सड़क छाप अप्रोच, खैर शब्द अच्छा नहीं है लेकिन आपको बुरा भी लग सकता है, लेकिन ना मुझे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है कि आप उस टाइप का कुछ अगर आप लेके चल रहे हैं तो आप खुद भी समझदार हैं, आप समझ सकते हैं कि उस पर नंबर नहीं मिलने वाला है आपको, है ना। और अगर मान लीजिए क्या है कि इससे ऐसा अप्रोच या फिर इससे भी और बेहतर हो सकता है आपका अप्रोच, है ना। अच्छे अप्रोच को लेकर के आते हैं और अपनी चीज़ें दिखते हैं तो वहाँ पे क्या पता चलता है कि आपकी सोच, आपका अप्रोच बहुत ज़बरदस्त है, आपकी पर्सनालिटी ज़बरदस्त है और आप डिज़र्व करते हैं कि आप सिविल सर्विस एस्पिरेंट बन, बने, आप सिविल सर्विसेज में जाएँ और आपको एक अच्छा पद मिले। हम सब यही चाहते हैं, पूरा Competition Community यही चाहता है, है ना। तो आज जो टॉपिक था अपना उस पर हम लोगों ने काफ़ी कुछ किया है और जो अप्रोच आपको मिला है आप ज़रूर उसको देखिए, समझिए। अगर अच्छा लगता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर कुछ कमियां रह जाती है तो ज़रूर आप मेरी तारीफ़ ना करें, लेकिन आप कमेंट में जो कमियां रह जा रही हैं प्लीज़ उसके बारे में बताइए, है ना, ताकि मैं सुधार कर सकूं, आपके लिए कुछ और भी बेहतर कर सकूं। ठीक है, thank you.